नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में vodafone idea स्टॉक को डिस्कस करेंगे। vodafone idea स्टॉक जो है आज 20 परसेंट के डाउन ट्रेंड पे है और ये डाउन ट्रेंड 255 करोड़ के वॉल्यूम के साथ दिखा है और ये डाउन ट्रेंड के कारण रहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो एजीआर वाली वर्डिक्ट थी उसको अपहोल्ड कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। इसके पहले जीएस ने स्टॉक में 2.5 के target दिए थे। इसके पहले जो क्यूरेटिव पिटीशन कंपनी ने डाला हुआ था वो भी हमने लगभग लगभग रिजेक्ट के आसपास तक का ही देखा था। तो इस समय मेरे व्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहले यहाँ जीएम फाइनेंशियल ने क्या कुछ कहा है उसको समझने की कोशिश करेंगे और इस बातों को समझें इससे पहले देखें कि जेएम फाइनेंशियल ने 10 का target दिया है without factoring in any AGR relief, यानी एजीआर का रिलीफ जो जीएम फाइनेंशियल है वो नहीं मान रहा है। सुप्रीम कोर्ट का आउटकम जो रहा है वो बिल्कुल निगेटिव रहा है vodafone idea के लिए। जो पैंतीस हजार करोड़ रिडक्शन की बात हो रही थी वो आज खत्म होते हुए दिखा है। ये इंडस टावर के लिए भी निगेटिव होगा क्योंकि यहाँ सर्वाइवेबिलिटी जो vodafone idea का है वो थोड़ा रिस्क दिख रहा है, इसके कारण इंडस टावर पे भी आज 10 परसेंट के डाउन ट्रेंड दिखे। ये क्यूरेटिव पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट में हमने देखा था, वो भी इस समय जो है गवर्नमेंट बाय अराउंड 8000 करोड़ का, उस पर भी कुछ फैसले आते नहीं दिखे। I I S, I I F L security के द्वारा भी कुछ बातें कही गई है। यहाँ देखेंगे relief could have resulted five rupees per share upside for Vodafone Idea, यानी इस समय तो बहुत गिर चुका है, दस रुपया पैंतालीस पैसे के आसपास है, यानी अगर ये रिलीफ मिलता तो यहाँ से ये फिफ्टीन के आसपास का होता, ऐसा I I F L security Balaji Subramanian ji का मानना है। Cash flow positive और Vodafone will become more difficult, यहाँ से तो इसी बात को तो जीएस ने भी पहले कहा था। See possibility of further market share gain for, यही बात है, भारतीय एयरटेल को फायदा होगा। Need to see Vodafone good debt raising plan, debt fund raise will be कुछ, हाँ तो यही सब कुछ बातें हैं। कैपेक्स प्लान यहाँ से थोड़ा मुश्किल हो जाएगा और भी कंपनी को पैसे की जरूरत होगी। और ये सभी अपडेट जो है प्रीमियम टेलीग्राम पे बिल्कुल FREE है, इसको तो ज्वाइन कर लो। अभी तक नहीं ज्वाइन किए तो पता नहीं आपने क्यों नहीं ज्वाइन किए। टू हंड्रेड फिफ्टी करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है। स्टॉक ने आज अपने मेजर सपोर्ट को ब्रेकडाउन करा। मैं कई दिन से कह रहा हूं कि ये एक मेजर सपोर्ट है ट्वेल्व रुपीज फिफ्टी पैसा। अब ये हमारे लिए रेजिस्टेंस होगा और lower side five to seven के लेवल भी दिख।